आज मैं यहां वीडियो उन लोगों के लिए लेके आए हूँ जो लोग सुरजगार अपनाना चाहते हैं यह वे लोग जो नौबी से परिशान हो चुके हैं एसे लोग जिनके पास नौटो है लेकिन सुरजगार अपनाने का थोड़ा सबसाहते हैं इस वीडियो में मैं आपको साइंगोर राइटिंग पूरिंग राइटिंग के बारे में बताने जारे हूँ एक हमारे पास 20 x 4 feet का कलर टिन है जिसको हम बराबर 2-2 feet के चुकड़े बना लेते हैं ताकि हम डबल साइट बोर्ड बना सके उसके बाद कम्प्यूटर की मदद से एक डिजाइन रेडी करके आप शब्दों को अलग-अलग चुकड़ों में कटाई करके सभी को प्रिंट आ अब सभी अच्छरों को अच्छे से कटिंग करने के बाद डिजाइन के हिसाब से बोर्ड पर चिपका लेंगे अब दीरे दीरे इन सभी अक्षरों के borderline ready कर देते हैं borderline का काम अच्छे से हो जाने के बाद सभी अक्षरों को हटा लेंगे इस तरह से हमें computerized अक्षर board पर लिखे हुए मिल जाते हैं अब इन अच्छरों को white paint की मदद से भर देते हैं एक दो दिन की मेहनत के बाद आपको आकर्शक बोर्ड नजर आने लग जाता है यह बोर्ड हमारे धन्य धेनू ट्रैनीज की मदद से लिखा गया जिसको आप सभी भी बड़ी आसानी से किसी भी तरह का बोर्ड लिख सकते हैं और एक बहुत अच्छी professional life के साथ बहुत अच्छी income ले सकते हो जनरली इतने बड़े बोर्ड को लिखने के लिए बाजार में 30 से 40,000 दिमान की जाती है बोर्ड को पूरा लिखने के बाद सूखने के लिए छोड़ दी दूसरी तरफ आप वेल्डर की मदद से उसी नाप का एक फ्रेम रेडी करवा लें जिसे अच्छे से दो तीन बाद देंख कर दें ताकि जंक न लगे फ्रेम सूखने के बाद देन को स्क्रू की मदद से टाइप कर लेंगे ताकि भारी बारे स्टूपान में कुछ न विगड़े अब टिन बोर्ड बनकर रेडी है इस काम में आप तक हमें पूरे 5-6 दिन लग गए एक हैवी पोल की मदद से इस बोर्ड को टांग देंगे जैसा कि आप विडियो में देख पा रहे हो और जिसकी सुन्दरता आप खुर देख सकते हो साथ ही आप बोर्ड को दोनों साइड से देख सकते हो कैसे देख रहा है फाइनली टिन बोर्ड रोड साइड में लग चुका है इस काम में रोजगार की अपास संभावनाएं हैं इसके साथ ही जल्दी मिलेंगे नए स्वरोजगार के आइडिया के साथ जै हिंद, जै भारत, स्वास्त रहिए, मस्त रहिए, जीवन में उत्सा, उल्लास और हर्ष बना रहे